Duniya में आज देखिए, हांगकांग में चीनी शासन के 25 साल। चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने कहा, चीन के हाथ में आने के बाद हांगकांग में कायम हुआ सच्चा लोकतंत्र। चीनी शासन की सिल्वर जुबली के मौके पर हांगकांग पहुंचे थे जिनपिंग, लेकिन ब्रितानी पीएम बोरिस जॉनसन ने कहा, चीन वहां लगातार कर रहे मानवाधिकारों का हनन। स्वागत है आपका BBC Duniya में, मैं हूं Sarika सिंह। हांगकांग की बात कवर स्टोरी में, लेकिन पहले हेडलाइंस। धार्मिक तनाव के बीच udaipur में निकाली गई जगन्नाथ रथ यात्रा, हजारों लोगों ने जुलूस में लिया हिस्सा। हिंदू दर्जी कन्हैया लाल की हत्या के बाद से शहर का Muslim समुदाय क्यों है खौफ में, दिखाएंगे बीबीसी की खास रिपोर्ट। दुनिया के सबसे बड़े नेचुरल गैस प्रोजेक्ट पर रूस का पूरी तरह से हो सकता है कब्जा। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने दिया आदेश। रूस के साकलिन गैस प्रोजेक्ट स्कीम पर शेल और मित्सुबिशी कंपनियों की भी हिस्सेदारी। ब्रिटेन में बढ़ रहे हैं कोरोना के मामले, एक हफ्ते में तीस फीसदी का इजाफा। WHO ने कहा, covid से जुड़ी पाबंदियां हटाने की वजह से पहले से ही था संक्रमण बढ़ने का अंदेशा। अफगानिस्तान में चल रहे धार्मिक नेताओं की बैठक लोया जरगा में शामिल हुए तालिबान के सुप्रीम लीडर हैबतुल्लाह अखुंदजादा। तालिबान ने दी जानकारी, अफगानिस्तान पर तालिबान के कब्जे की तारीफ की, कहा दुनिया के मुसलमानों के लिए गर्व का मौका। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज BBC Duniya में। हांगकांग दुनिया का एक बेहद छोटा इलाका, लेकिन हमेशा से सुर्खियों में रहने वाला। क्यों है इसे लेकर चीन और पश्चिमी देशों के बीच तनातनी, और हांगकांग का क्या इतिहास रहा है, इसी की बात आज कवर स्टोरी में। आज पूरे 25 साल हो गए हैं जब हांगकांग को ब्रिटेन ने चीन को हैंडओवर किया था। इस मौके पर हांगकांग में जश्न मनाया जा रहा है और इसी बहाने चीन भी हांगकांग पर अपनी सत्ता को जायज ठहरा रहा है। हालांकि इसके लिए उसकी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आलोचना होती रही है। 25 साल होने के मौके पर राष्ट्रपति शी जिनपिंग हांगकांग पहुंचे। चीन के बाहर दो साल में ये उनकी पहली यात्रा है। शी जिनपिंग ने जॉन ली को हांगकांग के नए चीफ एग्जीक्यूटिव की शपथ दिलाई है। जॉन ली पूर्व सुरक्षा प्रमुख थे, चीन समर्थक हैं। जॉन ली ने कैरी लैम की जगह ली है। चीफ एग्जीक्यूटिव के लिए वो एकमात्र दावेदार थे। इससे हांगकांग के कुछ लोग नाराज थे जो चाहते थे कि उनका नेता चुनने के लिए प्रक्रिया को ज्यादा लोकतांत्रिक बनाया जाए। लेकिन राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने कहा है कि हांगकांग के लोगों को 25 साल पहले औपनिवेशिक शासन खत्म होने के बाद ही सच्चा लोकतंत्र मिला है।
一国两制实践在香港取得举世公认的成功。回归祖国后，香港在国家改革开放的壮阔洪流中，敢为天下先。
और चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने अभी जिस एक देश दो प्रणाली का जिक्र किया, वो एक ऐसी व्यवस्था है जिस पर हांगकांग के हैंडओवर से पहले ब्रिटेन और चीन राजी हुए थे। हांगकांग पर साल 1841 से ब्रिटेन का शासन था। ब्रिटेन ने 19वीं सदी में अफीम युद्ध के दौरान इसके कुछ हिस्सों पर अपना अधिकार लिया था। फिर साल उन्नीस सौ सत्तानवे में चीन ने हांगकांग के लिए बड़े पैमाने पर स्वायत्तता का वादा किया और हांगकांग एक स्पेशल एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन बन गया, जिसका अपना लीगल सिस्टम है, जहां कई राजनीतिक दल हैं जिन्हें अभिव्यक्ति की आज़ादी और एकजुट होने जैसे अधिकार मिले हुए हैं। लेकिन साल 2020 में एक नया सुरक्षा कानून लाया गया, जिसके जरिए हांगकांग में असंतुष्ट लोगों का दमन किया गया। चुनाव सुधारों ने लोकतांत्रिक प्रतिनिधित्व को कम कर दिया। ब्रितानी प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने एक वीडियो पोस्ट के जरिए चीन पर अपने वादों को तोड़ने का आरोप लगाया और कहा कि ब्रिटेन चीन के किए वादे को तय करने के लिए हर संभव कदम उठाएगा।
But on the 25th anniversary of the handover, we simply cannot avoid the fact that for some time now, Beijing has been failing to comply with its obligations. It's a state of affairs that threatens both the rights and freedoms of Hong Kongers and the continued progress and prosperity of their home.
और आइए एक नजर डालते हैं साल उन्नीस सौ सत्तानवे से हांगकांग के साथ चीन के संबंधों पर। अगस्त 2014 में चीन ने फैसला किया कि हांगकांग के वोटर पहले से तय सूची में से ही अपने शहर का नेता चुन सकेंगे। इसे हांगकांग के लोगों के साथ विश्वासघात की तरह देखा गया। हजारों लोगों ने सड़क पर उतरकर शांतिपूर्ण तरीके से विरोध प्रदर्शन किया। पुलिस ने जब उन्हें हटाने की कोशिश की, प्रदर्शनकारियों ने छाते के जरिए अपना बचाव किया और ये प्रदर्शन अम्ब्रेला मूवमेंट के नाम से तब मशहूर हो गया। फिर जून 2019 में प्रत्यर्पण बिल लाया गया, जिसमें संदिग्धों को पकड़कर सजा के लिए चीन भेजने का प्रावधान था, लेकिन जबरदस्त विरोध की वजह से इसे वापस ले लिया गया। यहां आप देख सकते हैं कि लोगों ने किस तरीके से इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर तब अपना डेरा जमा लिया था। इसके बाद साल 2020 में एक नया राष्ट्रीय सुरक्षा कानून लाया गया। इसे चीन के खिलाफ असंतोष को दबाने वाले कानून के तौर पर देखा गया और इसके बाद हांगकांग ने एक चुनावी सुधार कानून पारित किया, जिसका मकसद उन लोगों को पॉलिटिकल पावर से दूर रखना था जो चीन की नजर में देशभक्त नहीं है। और हांगकांग को सौंपे जाते वक्त चीन ने वादा किया था कि 50 साल तक इसके लोकतांत्रिक अधिकारों की रक्षा करेगा, लेकिन 2020 में कानून लाकर उसने इस क्षेत्र में किसी भी तरह की आलोचना पर रोक लगा दी। बीबीसी पैनोरमा ने पिछले साल युवा पत्रकारों और प्रदर्शनकारियों के साथ वक्त बिताया। ये लोग हांगकांग के इतिहास के सबसे मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं। इन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है, सजा सुनाई जा रही है।
I don't smoke
मैं सिगरेट नहीं पीती। अभी मैंने सुना है कि जेल में आप सिगरेट को करेंसी की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं।
like currency.
जेनिफर केवल 24 साल की हैं और वो जेल जाने की तैयारी कर रही हैं।
So I got a pack of this.
मेरे पास इसका एक पैकेट है और मैं ये जानने की कोशिश कर रही हूँ कि क्या इसे मैं जेल में पैसे की तरह इस्तेमाल कर सकती हूँ। हालाँकि अभी भी मुझे इसके बारे में ठीक से नहीं पता।
I'm still not sure about that.
साल 2019 में वो एक स्टूडेंट थी। उस वक्त वो चीन के ज़रूरत से ज़्यादा हांगकांग में दखल के खिलाफ हो रहे विरोध प्रदर्शनों का हिस्सा थीं। 40 अन्य प्रदर्शनकारियों के साथ उन्हें गिरफ़्तार किया गया और दंगे का अभियुक्त बताकर सजा सुनाई गई।
I sincerely take it as a challenge for me. It's a challenge.
मैं इसे खुद के लिए एक चुनौती की तरह ले रही हूँ।
It's like
ये एक चुनौती है, ये किसी के जीवन में आई उस परेशानी की तरह है जिससे आपको पार पाना होता है।
someone's life. You definitely have some trouble that you have to overcome.
साल 2019 के प्रदर्शन के मामलों में दस हज़ार से ज़्यादा गिरफ्तारियाँ हुई हैं। आलोचकों का मानना है कि विरोध की आवाज़ बुलंद करने वालों के खिलाफ कानूनी प्रक्रिया को हथियार की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है। एक राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़ा कानून इस शहर को बदल रहा है।
When the authorities introduced the national security law, they said it would only impact a small number of people.
जब राष्ट्रीय सुरक्षा कानून को लाया जा रहा था तो अधिकारियों का तर्क था कि इससे काफ़ी कम लोग प्रभावित होंगे।
Two years on, and it spread fear across the city.
दो साल बीत जाने के बाद इस कानून की वजह से शहर में दहशत का माहौल है।
Some people even say the changes now are bigger than when Hong Kong was returned.
कुछ लोगों का कहना है कि ये बदलाव उस वक्त से भी ज़्यादा बड़ा है जब हांगकांग को चीन के हवाले कर दिया गया था। मैं रैनसन चान नाम के पत्रकार को फॉलो करता रहा हूँ। उन्हें डर है कि वो भी इस नए कानून के निशाने पर हैं।
After the national security law
राष्ट्रीय सुरक्षा कानून को जब लाया गया तब हमें समझ आ गया कि एक स्वतंत्र मीडिया रिपोर्टर के तौर पर मैं पुलिस के निशाने पर रहूँगा।
見到嗰個紅線 嗰條界 線 係即 係因 為
अब आप खतरे के निशान को कब पार कर जाएँगे आपको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि हमें ये मालूम ही नहीं कि वो निशान है कहाँ। मुझे अब भी भरोसा है कि मेरे साथ सब कुछ ठीक होगा।
我 依然 有信心我，我係冇事，
मैंने कानून नहीं तोड़ा है, मैंने कुछ गलत नहीं किया, फिर मुझे क्यों डरना चाहिए?
我哋都冇犯法，冇做錯，咁。
पिछले साल उनका पब्लिकेशन स्टैंड न्यूज़ बंद हो गया। कई संपादकों को राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत गिरफ़्तार कर लिया गया। हालाँकि रैनसन पर बिना कोई आरोप लगाए उन्हें रिहा कर दिया गया। चीन समर्थक कानून निर्माताओं का तर्क है कि हांगकांग में स्थिरता के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा कानून ज़रूरी है।
Every country and territory needs national security law to protect its people.
हर देश और हर इलाके को अपनी सुरक्षा के लिए राष्ट्रीय सुरक्षा कानून की ज़रूरत।
We must protect our people from espionage, terrorism, political interference, subversion.
हमें अपने लोगों को जासूसी, आतंकवाद, राजनीतिक हस्तक्षेप और तबाही से बचाना है और यही हर सरकार करती भी है।
That's what every government does.
25 साल पहले ब्रिटेन ने हांगकांग चीन को सौंपा था। उस वक्त चीन ने वायदा किया था कि मौलिक अधिकारों की रक्षा की जाएगी। बीते दो सालों में ये वादे पूरी तरह से तोड़ दिए गए हैं। हांगकांग अब किसी आम चीनी शहर की तरह ज़्यादा लगता है। Danny Vicente, BBC News, Hong Kong.
Hong Kong के लोग अपने लिए अधिक लोकतंत्र की मांग करते रहे, लेकिन चीन का दावा है कि अभी जो लोकतंत्र है वही सच्चा लोकतंत्र है। और वक्त एक ब्रेक का है, ब्रेक के बाद दिखाएंगे कन्हैया लाल की हत्या के बाद udaipur के मुसलमान क्यों हैं खौफ में। इस बारे में बात एक ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं BBC Duniya, मैं हूं Sarika सिंह। सुप्रीम कोर्ट ने बीजेपी की पूर्व प्रवक्ता नुपुर शर्मा को कड़ी फटकार लगाई है। सुप्रीम कोर्ट ने नुपुर शर्मा की ही अर्जी पर सुनवाई करते हुए कहा कि नुपुर शर्मा के बयान ने पूरे देश में अशांति फैला दी। उनका बयान ही udaipur में हुई दुर्भाग्यपूर्ण वारदात के लिए जिम्मेदार है। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के दौरान नुपुर शर्मा की टिप्पणियों को तकलीफदेह बताया और कहा कि उनको ऐसा बयान देने की क्या जरूरत थी। सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने यह भी सवाल किया कि एक टीवी चैनल का एजेंडा चलाने के अलावा ऐसे मामले पर डिबेट करने का क्या मकसद था जो पहले ही न्यायालय के अधीन है। सुप्रीम कोर्ट ने नुपुर शर्मा की बयानबाजी पर सवाल किया और कहा, अगर आप एक पार्टी की प्रवक्ता हैं तो आपके पास इस तरह के बयान देने का लाइसेंस नहीं है। और राजस्थान के udaipur में एक हिंदू दर्जी की हत्या के बाद हालात अब भी नाजुक हैं, कर्फ्यू जारी है। नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी कन्हैयालाल की हत्या करने वाले दोनों युवकों को से हिरासत में पूछताछ कर रही है। इस बीच udaipur में रहने वाले Muslim समुदाय के लोगों से मिलकर बीबीसी संवाददाता नितिन श्रीवास्तव ने जानना चाहा कि वो क्या सोचते हैं इस पूरे मामले पर।
सुनसान सड़कें, घरों में बंद रहने को मजबूर लोग। सांप्रदायिक तनाव के बाद का मंजर। udaipur आज भी सकते में है।
अभी मैं यहाँ बता रहा हूँ कि जहाँ आप खड़े हैं, मौजूद हैं, मेरे घर के बाहर जिस तरह परसों रात को जो एक ज़बरदस्त भयंकर वो रूप से वो किया गया, तोड़फोड़ की गई, मेरी गाड़ियाँ तोड़ दी गई, पड़ोसी की तीन गाड़ियाँ जला दी गई। ये मुल्क की, की जो गंगा जमुना तहजीब है, गंगा जमुनी तहजीब, उसको ज़रूर बट्टा लगा है।
जब से दो Muslim युवकों ने एक हिंदू दर्जी कन्हैया लाल की हत्या करते हुए इसका वीडियो बनाया, हालात गंभीर हैं। कुछ की हरकतों के चलते एक संप्रदाय भी सहमा हुआ है। अगर 2011 के सेंसस को माना जाए तो udaipur में भी राजस्थान के ही आसपास करीब 10% Muslim आबादी है। ये जो ताज़ी घटना हुई है, इसके बाद से जितने भी Muslim इलाकों में हम लोग गए हैं, पहली बात तो लोग खुलकर बात नहीं करना चाहते, कैमरे पर नहीं आना चाहते, अपने दरवाजे खिड़कियां बंद कर लेते हैं और इस बात से परहेज करते हैं कि कोई उनको कैमरा पर ये देखे एक Muslim नाम के साथ।
आम आदमी की जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ये सबसे कोई ताल्लुक ही नहीं था इस सब का। वो सडन कुछ सिर फिरे लोगों की वजह से वारदात हुई और उसका खामियाजा हर आम आदमी को भुगतना पड़ रहा है। बाउंडेशन है कि हम उस काबिल नहीं है कि एकदम सडन छोड़ दें सबको, घर छोड़ दें, एरिया छोड़ दें, लेकिन बहुत ज़्यादा खौफ है अंदर।
राजस्थान में सांप्रदायिक हिंसा का इतिहास ज्यादा गहरा नहीं। हालाँकि पिछले एक साल में करौली, जोधपुर, अलवर और अब udaipur में तूल पकड़ते हुए वाक्यों ने आम लोगों के मन में बेचैनी बढ़ा दी है। जाहिर है अल्पसंख्यक समुदाय भी इससे अछूता नहीं।
घर गृहस्थी के लोग हैं, ऐसे माहौल से वैसे ही घबराहट हो रही है, ऐसा बंद बंद सा, बच्चे घबरे हुए, डराए हुए, सहमे हुए, स्कूल वगैरह भी बंद हो रहे हैं। अभी तो कोरोना से उठे थे और अब फिर स्कूल बंद, तो क्या बच्चा पढ़ाएगा हमारा, बच्चे ही परेशान हो रहे हैं।
कन्हैया लाल की निर्मम हत्या पर गुस्सा आज भी कायम है। अभियुक्त हिरासत में है, जांच जारी है, लेकिन लगता है बदले की भावना खासी बढ़ी हुई है।
udaipur का जो हिंदू समाज है वो हमेशा से जितने भी अन्य समाज है, अन्य धर्म है, अन्य मजहब है, सबका हमेशा साथ दिया है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप आकर के आप आकर के और हमारे ही लोगों को इस तरीके से दिन दहाड़े मार करके जाएंगे।
क्योंकि दंगों या हिंसा का कोई एक दायरा नहीं होता, तो जाहिर है इसमें पिसने वाले आम इंसान ही होंगे। जिस इलाके में कन्हैया लाल की हत्या हुई, वहीं पले बढ़े बुजुर्ग भी अब डरे हुए हैं।
क्या करें, जो करा जिसको सजा मिल रही है, एक हाथ से ताली नहीं बजी, दूसरा क्यों दे रहे हो सजा?
ये घटना को लेकर के शहर तो पूरी दहशत में आई है।
पिछले कुछ सालों में भारत में सांप्रदायिक हिंसा के मामले बढ़े हैं। कई लोग इसे हेट स्पीच और सोशल मीडिया पर भड़काऊ बयानबाजी से भी जोड़कर देखते हैं। udaipur ने भी ऐसा गहरा तनाव पहले नहीं देखा और महसूस किया था।
इस बीच राजस्थान सरकार ने udaipur के आईजी और एसपी का तबादला कर दिया है। कुल 10 जिलों में इस तरह के बदलाव किए गए हैं। और वक्त एक ब्रेक का है। ब्रेक के बाद श्रीलंका में फिर गहराया आर्थिक संकट, ईंधन खत्म होने के कगार पर। मिलते हैं बस 30 सेकंड के बाद। आप देख रहे हैं BBC Duniya, मैं हूं Sarika सिंह। भारत का पड़ोसी देश श्रीलंका बीते कुछ महीनों से बेहाल है। खाना, दवा, ईंधन जैसी रोजमर्रा की जरूरत के लिए लोग सड़कों पर भटक रहे हैं। विरोध प्रदर्शन के बीच प्रधानमंत्री बदल गए, लेकिन हालात नहीं बदले। तेल फिर खत्म होने के कगार पर है और लोगों का सब्र भी। अब श्रीलंका के राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे ने सस्ता तेल खरीदने के लिए रूसी राष्ट्रपति पुतिन को खत लिखा है। देखिए कोलंबो से बीबीसी संवाददाता शालू यादव की रिपोर्ट।
महीनों बीत गए, लेकिन ईंधन के लिए श्रीलंका का संघर्ष अब भी जारी है। पेट्रोल पंप्स के सामने की कतार और लंबी होती जा रही हैं। इस देश में तेल लगभग खत्म हो गया है और साथ ही खत्म हो रही हैं उम्मीदें। और अब इंतजार करने के अलावा कोई रास्ता नहीं। टैक्सी ड्राइवर आजीवन तीन दिन से पेट्रोल की कतार में हैं।
मैं अपनी टैक्सी में ही सो रहा हूँ। बस खाना खाने के लिए गाड़ी छोड़कर जाता हूँ और फिर आकर यहीं सो जाता हूँ। गाड़ी में तेल ना मिला तो काम ठप हो जाएगा।
पेट्रोल पंप्स खाली हैं और अगले दो हफ्ते तक दूसरे देशों से भी मदद की कोई उम्मीद नहीं, इसलिए सरकार ने ईंधन को राशन कर दिया है।
श्रीलंका में इस वक्त इस कागज़ के टुकड़े की कीमत किसी लॉटरी टिकट से कम नहीं है। दरअसल ये एक फ्यूल टोकन है जिसे पाने के लिए इन्हें कई दिनों तक लाइन में खड़े रहना पड़ता है और उसके बाद भी कोई गारंटी नहीं है कि आपको पेट्रोल मिलेगा या नहीं मिलेगा। जैसे कि ये टिकट मंगलवार को खरीदा गया था और अभी तक इनका नंबर नहीं आया है।
लाइन के अंत में हमें मिले जयंत, जिनका टोकन नंबर है 311। वो अपने गांव से ड्राइव करके इस उम्मीद में आए हैं कि यहाँ पेट्रोल मिलेगा।
Can't live without gas, petrol, everything. We know we know need everything, but it's difficult.
हम गैस या पेट्रोल के बिना नहीं रह सकते। श्रीलंका अब बहुत मुसीबत में है।
Not supplying continuously. That's why we are in a deep trouble in here now.
जनता सरकार से बेहद नाराज भी है और निराश भी। राष्ट्रपति गोटाबाया राजापक्सा ने रूस के राष्ट्रपति पुतिन से मदद की अपील की है। सस्ते तेल की खरीद को लेकर बातचीत के लिए रविवार को एक डेलीगेशन रूस पहुंचेगा। हालात इतने खराब हैं कि अब लोग साइकिल से काम चला रहे हैं। श्रीलंका में साइकिल की कीमतें तीन गुना बढ़ गई हैं और महंगाई दर 50 फीसदी से ज्यादा बढ़ चुका है, जो कि अपने आप में ही ऐतिहासिक है। हर किसी के जहन में अब बस एक ही सवाल है, आखिर कब तक उन्हें हालात सुधरने का इंतजार करना होगा।
और आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं एट बीबीसी Sarika पर। BBC Duniya में फिलहाल इतना ही।